वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी संजेव जी क्या लगता नहीं है? क्या इस्तिया वाके में चिंता जनक हैं अगर वरिष्ट नेता कॉंग्रिस पार्टी के आकर प्रेस कॉंफरेंस करें और फिर अलादत प्रदेशों के अंदर की स्तियां ऐसी निकल कर सामने आजाएं जिस पर मंथन चिंतन हो ना चाहिए क्या ये गंभीर नहीं है? पार्टी के लिए चिंता जर्क नहीं है? क्या लगता है? पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा आत्मी चिंतन के मोड में रहती है चाहिए वो किसी परदेश में सत्ता में रहे तो सभी कारणों का चाहिए जब सत्ता में रहती है तो जनता के हितों में किस प्रकार से फैसलिय ज़िये जाएं, किस प्रकार से जनकल्यानकारी योजनाय बनाई जाएं, जिससे जनता का हितों, ये आत्मे चिंतन का विशा होता है, और जिन पर देसम सत्ता नहीं होती है, अगर केले में भी सत्ता नहीं ह तो किस सरकार से हमारे विपक्ष की भूमिकाय ऐसी हो जिससे की सरकार और जनता के बीच में पारदरशीता पनी रहे ये भी हमारे आत्मेचिंतन का विशा होता है जिस पर समय समय पर पार्टी आत्मेचिंतन करती रहती है मैं लेकिन फिर भी मैं बीजेपी के ओजस्त्री प्रवक्ता हैं हमारे बड़े भाई हैं उन्होंने पूरा बहुत अच्छा भाशन किया भी बहुत सारी बातें कहीं लेकिन उन्होंने अंत में मेरी एक अग्रह का उन्होंने उर्क्ष विकार नहीं किया उन्होंने महात्मा ग पार्टी के नेताओं को लेकर अगर जिकर करते हैं और आप ही के पार्टी के बड़े नेता चिंता ना करें तो फिर समझ में आना चाहिए आपको कि पार्टी किस गर्त में जारी है पार्टी किस गर्त में जारी है संजीब जी मैं सवाल पूछना हूँ आपसे आप जवाब देनी रहे हैं आप डिबेट को डायवर्ट कर रहे हैं मैं उदर नहीं ले जाना चाहता मैं उस पर बात ही नहीं करना चाहता मेरा वो टॉपिक नहीं है जिस दिन संजीब जी मेरा आज इस पर चर्चा नहीं होगी, आज इस पर चर्चा नहीं होगी सञ्जीन सवाल नहीं है और जटाब नहीं लिया जाएगा इसका जऒब यह श्वाब हमारी है इस पर मैंने अगर आपको ज़ो किया है तो 36 गार कांग्रेस को लेकर चिनता कर रहे हैं अगर तो उस पर हम चर्चा कर रहे हैं आगर आपको चिंता नहीं है अगर आपको इस पर जवाब नहीं देना है तो आप जा सकते हैं अगर आप जवाब नहीं देना चाहते हैं आपके पास जवाब नहीं है तो आप ना बेटिए लेकिन मैं चर्चा मैं जिस पर च सब्सक्राइब में वहीं बात नहीं हूं है आप अलग तटीके से बात कर रहे हैं मैं वहीं किया ने सवाल पूझ आप से मैंने आपसे सवाल पूचा क्या? मैंने सवाल पूचा सर अगर 42 विदायक पहुच गए उसके बाद भी अगर आपको चिंता नहीं लगती है तो अच्छी बात है अच्छी बात है जब टिया सिंग्देव रोना शुरू कर देंगे तब भी आप कहेंगे नहीं सबकूष ठीक चल रहा है बोलते रहें लेकिन कम से कम से कम से कम से अच्छा बोले चला के बो Pokémon कहीं तो मानें तो सभी संजीब जी यहीं समस्या है कि आला कमांग तक जो सलाकार बैठे हैं सर्व गर्त में डाल रहे हैं पार्टी को कम से कम ऐसे एडवाइजर रखे जाए जो पार्टी के उठ्थान के लिए सुचें सवाल का जवाब नहीं देना चाहते हैं तो इसका मतलब यह तो है नहीं के लिए आप लोगों को बुलाया गया है अगर आप जवाब देना नहीं चाहते हैं तो जा सकते हैं सर्था आप जा सकते हैं सर्था मैं फिर पूछ ओँ आपसे नहीं होगी छट्या सथा जोरी इस तिए हैं कि इतना इतना प्रिला चलाकर के और जूट बोला जाए कि जो जूट है वो सच्चाई में तब्दील हो जा है यह स्कतिया बनी है और ऐसे में अगर गंभीता के साथ सवाल अगम में पूछ रिया कि पार्टी में मंतन चिंतन करने के आवशकता है तो वो कह रहे ने जी सब कुछ ठीक है कि जो जो जूट बोलो जो जो बार बार बोलो तो तो वह सचो जाता है तो अच्च भी इनको ये मानना पड़ेगा कि कही ना कहीं कॉंग्रेस में बहुत बड़ी गरμण है और अगर इसको साह रहेट नहीं तो दोगा। बढ़ेट करते रहेंगेगे तो जो अपने तो कम शलेंदा दान्दी वेलिए Süsil जैए उसको सेंटियू जैगा तीनि अध gdzieś इतनी समस्या राजे संजी जी जी हो रही है जी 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 जैश्वनी जी मिल रही है जारीं जी-जी जी जी कहीए आप डाज आ पये है पूर्ट हो पर लेकर है तो अपनेज तो काश्य सिर्थ वां के चांपर्ट को लेकर की जाए तो कॉंग्रिस पार्टी के निताओं की और सिर गानी और गौटसे का जिक्रोना शुरू हो जाता है जिस पर चर्चा होगी उसी पर बात की जाएगी और वही सिद्धान के साथ आगे बढ़ा जाएगा लेकिन है कि डिवेट को अखाड़ा बनानी की दिशा में अगर जिस पर मन्थन चिंतन होना चाहिए वही सवाल जब पूशा गया तो यह नाराजगी जाहिर हो जाती है कि सित्यां कॉंग्रिस के अंदर सब कुछ ठीक है प्रायजित तरीके से से बताने का अगर प्रयास किया जा रहा है तो वो ठीक नहीं व्याली से ज्यादा विधायक अ सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था उसी पर अगर मंथन चिंतन करने के लिए जी 23 के बड़े नेताओं की तरफ से जिक्र कर दिया जाए तो फिर क्यों नहीं विचार करना चाहिए पिर क्यों नहीं आलकमान को सोचना चाहिए वो पार्टी का अंदूनी मामला है यह बात सचन पाइलेट डिप्टी सीम के तौट पर बने रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे तो उसमें उसी उस रच्षा करसी में अगर नुकसान किसी का हुआ तो फिर वह की आवाम का हुआ वही सित्या पंजाब कॉंग्रिस के अंदर भी बनी रही जिसमें इतने सालों तक सब कु जोरी जी मेरा सवाल सिंपल सा था जो संजीव जी से मैंने कहा कि क्या ऐसी इस्तिती है वरतमान में अगर कॉंग्रिस पार्टी की अगर अभी आपने अगर कोई फैसला नहीं लिया चाहे वो अध्यक्ष की कुर्सी को लेकर हो या फिर एक बड़े बदलात की दिशा में मत्यपर्देश में जो कुछ हुआ और पंजाब में जो कुछ अभी चल रहा है अभी इनको लग रहा है कि चन्नी जी बन गए है मुख्यमंत्री तो सब ठीकता आ गए लेकिन अंदर-अंदर क्या इस्तितिया बन रही है क्या पॉलिटिकल डेवलप्मेंट्स हो रहे है क्या मालूम था कि ये इस्तिति बन सकती है लेकिन कॉंग्रेस का नेतरत तो को लग रहा था कि नहीं जो जिन्दिया कहा जाएंगे उन्हें कौन लेगा लेकिन जब अब आज समझना चाहिए कि उन्हें पलक पावनों पर बिचाया बिचाला बीजेपी ने और वो इस्तिति दिय जो कॉंग्रेस तभी नहीं दे सकती थी वो इस्तर दिया है उनको तो ऐसे में अगर समय रहते हैं जो चछतिसगाड में जो भी चल रहा है अगर सिंगडेव हैं पूटना चाहता हूँ कि महत पावि थी नब जो सिंग्प करसी तक पहुँंचे नहीं और उसे पहले ही पहार पाटी से होने की दिशा में बढ़ गए केप्टेन अमरिंदर का जिक्र करें वो भी महतकांशी रहे उनके साथ भी यह स्तितियां बन गई वो भी भार का रास्ता देखने के लिए मजबूर हो गए वह स्तितियां 36 गड़ के अंदर नजर आती है दवेश अब्दों में साही तिये तिंग्देव ने जिक्र कर दिया कि सुरक्षित मसला है ढ़ाई-धाई साल का जिक्र हुआ था लेकिन वो होता नजर नहीं आता तो समस्या तो होगी लेकिन वो शक्ति प्रदशन भूपेश वगे लगर कर देंगे तो फिर समस्ये परे हो जाएगा फिर वो मुख्यमंत्री वाली कुर्टी की की जो कामना है वो पूरी होगी नहीं मैंत काईशा हावी होती है ये बात ठीक है लेकिन डिसिप्लिन नाम की जो चीज पार्टी के अंदर होनी चाहिए क्या वो इस्तिया नहीं है अब जो है केंद्री नेत्रत्तो का जो पकड़ है वो कमजोर हो गई है कहीं नहीं जो पहले ऐसा नहीं होता था पहले कभी ये G23 के बनने से पहले कभी कॉंग्रेस नेत्रिस तो यानि की सोनिया गांदी, राजीव गांदी, राहूल गांदी, ठीकि गिलाब कोई बोलने वाला नहीं होता था लेकिन G23 ने एक रास्ता दिखा दिया है नए नेताओं को, यंग नेताओं को, आप देखिए, आप तो मत् पिया कुमार का जो स्लोगन था, उसके कारण से विरोज किया है उन्होंने, पहले कॉंग्रेस में ऐसा नहीं होता था, पहले कॉंग्रेस में काफी हद तक डिजिप्लीन थी, और वो ये G23 वालों को भी आज तक नहीं समाल पाया इनका नेत्रत्व, और उनका कोई बहुत ब यानि कि ये जो इस्ति है वो उपरी लेवल से हैं, और उपर लेवल में दोफाल के इस्तिया आ गई तो फिर धरातल पर इसका असर नजर आएगा, स्टेट लेवल पर इसका रज़र आ रहा है, ये माल ने, ठीक है, ओके संजीर जी इस पर कुछ कमेंट करना चाहेंगे आप इसी पर, फिर उसके बाद आगे मड़ू मैं लोगों को इस लोगों को अबिवेक्टी की अजादी दी जाती है, लोगों को जिन्दा दिल बनाया जाता है, लोगों को वाकरी में आज़ाद और सतंत्र महसुस कराया जाता है, ऐसा नहीं कि किसी विचार धारा के गुलाम बना दो किसी को, किसी पार्टी के अंदर में उस चुब क्यों चोड़ नेटा, सजीव घुझ मैं आपको आपके सवाल का जवाव आप से लेना चाहराँ, एक पार सुन लेंगे आप आपकी बार बार के रहा हो, आप BJP को अक्ता को डित रहने करते हैं, मैं आपकी बात पुरी होगी, आप अपनी बात पूरी कर लिजे, मैं आपको पुरा टाम पूरी कि रहरा हूंВы मुझे दे बात करें, बात पूरी कि, मुझे कों अंद में सब खकाए सब्सक्रपशीu इसले मेरे पहले काव बक्ट बहुं भागतिकि नाहें जायता हैं। झाले पर को प्रवाग्ते को करने लेकिन अभी वेक्टि की आजादी किसी की नहीं चीन्ते हैं। हमें जाहरे आज़ित की तरह एक्ट की घटतन नहीं होती हैं। आपने देखा आपके चैनल में BJP प्रवक्ता से मैंने केवल अग्रा किया कि अज गांधी जन्ती के दिन याँ सद्धान्जिली गांधी जी को तीज जाए कि उनके हत्यारों को मुर्दाबार लगाया जाए तो सर इतनी आजादी RSS ने BJP और लोको नहीं दिये अभी कल आपको दिखने निउस देखने को मिल जाएगी कि हिंदू महात तभा और कुछ और ऐसे संगठान गांधी जी की मूर्टी को काईदा गोली मारते हुए वीडियो और फोटोस कर आप कुछ मिल जाएगे शायद आप लोग नहीं दिखाएंगे या दिखाएंगे भी तो बात में दिखाएंगे जब दिखाएंगे कॉंग्रिस पार्टी की हो चली है कि सब कुछ चंगा चंगा कहके घर्थ में पार्टी जा रही है मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे, मैं सवाल ये पूछ रहा हूं आपसे संजीब जी आपने कहा कि बहुत discipline लोग है गोटन महसूस पार्टी के अंदर कोई करता नहीं, RSS वाली सिती नहीं है, कि कोई दबा के रखे, गला दबा के घोट के रखे, अच्छी बात है, तो फिर पार्टी के नेता, रास्टवाद छवी का ही कैसा नेता, कैप्टन अमरंदर जब भार निकलता है तो वो क्यों कहता है कि मेरे को दबा के रखा गया, मुझसे बरदाश नहीं हो रहा था, इसलिए मैं अपमानित महसूस कर रहा था पार्टी छोड़के चला गया, ये कैसा डिसिप्लिन है सर, ये कैसा डिसिप्लिन है, आप बताईए नव्जो सिंग सिद्धू, वो कहते हैं कि नेतिक्ता के दादों से मैं समझोता कर नहीं सकता, इसलिए मेरे को भाड़ आना पड़ रहा है, आप बताईए कि ये गला कौन घोट रहा है, क्या पार्टी के अंदर RSS के लोग आ गए, कैसा सर, ये गला कोई नहीं घोट रहा, ये गला घोटा है उनकी महसुकान चाहें, लोगों जो ऐ लेकिन एक आदमी के लिए नहीं है न सर, इसारी चीज़े, समको देना पड़ता है हमको, समको जो कॉंग्रेस का कार करता है, जो इस देश भक्ती में अपनी योगदान दे रहा है, उन समको पाड़ी-पाडी से नमबर लगाना पड़ता है न सर, एक का विकास, एक का साथ क बीजेपी की तरह हमारे यां नहीं है, सबका साथ सबका विकास के फॉर्मुले पर अगर आप चल रहे होते न सर, तो अध्यक्सी कुरसी पर आज कोई और बैढ़ गया होता, जी-टून्टी-थरी वाले खुश हो गए होते हैं, संजीब जी, अध्यक्सी कुरसी की जो कमी है, चर्चा को राम दिना होगा, अश्मनी जी, आरेसेस वाली इस्तिती नहीं है, कॉंग्रिस पार्टी के अंदर गला घुटने जैसे महसूस नहीं करते हैं, वागे कार करता नेता, इसलिए वो सवाल का जवाब दे देते हैं, पार्टी छोड़के निकल जाते हैं, डि संजीर जी मैं आ रहा हूँ, संजीर जी मेरे पास बक नहीं है, अश्मनी जी मी बात रखते हैं, आप रखते हैं, ठीक है, अश्मनी जी मिलेंगे, उपने ना विचार बचेगी, ने विचार भारा बचेगी, आपके डिवेट को सवालों का जवाब दे सर, डीरिल करने की कोशिश करने हुए, कांग्रेस के हमारे मित्र, ये भोल जाते हैं, कि अब कांग्रेस पार्टी असाचल की तरफ जा रही है, अब इसको को कोई खेवनार नहीं बता है, कोई ना कोई संकट मोचक तो आएगा, संजीव शुक्राइजी की बातों से लग रहा है, कोई ना कोई संकट मोचक तो आएगा, जो बचा लेगा पार्टी को, कोई तो आएगा, चलिए वक्ती कमी है, अश्मनी जी माफी के साथ रोग रहा हू G23 अगर पैदा हो गया है तो उसके डेमेज को कंट्रोल करने के दिशामे कॉंग्रेस पार्टी को आगे बढ़ना चाहिए ना कि आला कमान जो सेंटर लिवल पर कॉंग्रेस टूटी है वो अलग-अलग स्टेट्स में गर टूटी चली जाएगी तो उस बिखराब को समेटना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इसे के साथ बारग बहस में इतना ही देश दुनिया की दवाम कबरों के लिए आप देखते रहे हैं वीके न्यूज रस्क नाम